जय हिंद दोस्तों, मैं हूं एसके और टेक्नो सेंस में आप सबका स्वागत है। दोस्तों आज एक बहुत बड़ी गुड न्यूज है, स्वीटन का एक न्यू मॉडल लॉन्च हुआ है, वो है 8 इंच में 4 ohms 40 watt और उस वूफर का आज हम अनबॉक्सिंग, रिव्यू, साउंड टेस्ट और उसके साथ इस वूफर का स्पेसिफिकेशन और टीएस पैरामीटर के बारे में भी आज हम आपको बताएंगे। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो को ध्यान से देखिएगा, एक न्यू मॉडल आपको देखने को मिल रहा है और जो बंदा मेरे चैनल पे आज नया आया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि दोस्तों मैं ऐसे ही टेक्नोलॉजी रिलेटेड अपडेट वीडियो मेरा चैनल पे लेकर आता हूं। तो चलिए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं।
तो फ्रेंड्स, स्वीटन की तरफ से ये 4 ohms 40 watt का वूफर लॉन्च किया गया है और पहला वाला 4 ohms 40 watt से सब कुछ चेंज कर दिया गया है। इसका कॉन कलरफुल दिया गया है और सराउंड भी रबर का दिया गया है, जिसका साउंड क्वालिटी पहले से कई गुना बेहतर है। तो आप चाहे तो ये वूफर यूज कर सकते हैं। और देखिए दोस्तों, यहाँ पे स्वीटन कोलकाता यहाँ पे लिखा हुआ है, स्वीटन लोगों के साथ, या सुपर बेस सीरीज यानी पहले से ज़्यादा बेस, और ये सीरीज नया है और ये 8 इंच में है। और दोस्तों यहाँ पे ही क्लियरली मेंशन किया हुआ है woofer 4 ohms 40 watt. तो ये ऑफर आप यूज कर सकते हैं अगर आप छोटा साउंड सिस्टम बनाना चाहते हैं या टावर स्पीकर बॉक्स पे के अगर अटैच करना चाहते हैं, काफ़ी अच्छे रिस्पॉन्स मिलता है इस ऑफर से। तो देखिए दोस्तों, जनरेशन मॉडिफिकेशन के साथ साथ कई चेंजेस हो चुका है Amplifier में, क्योंकि नए ज़माने में इतने Amplifier आ रहे हैं, नए ट्रेंडिंग में कुछ Amplifier भी चल रहा है, जैसे 5200, 7294, 3886 और क्लास डी Amplifier जो आ रहा है 3116। इन सभी Amplifier को ध्यान में रखते हुए स्वीटन की तरफ से और भी कुछ नए मॉडल लॉन्च किया गया है, जैसे 8 इंच में 100 वाट, 8 इंच में 150 वाट और 10 इंच में 150 वाट डबल मैग्नेट में। और वो सारे वीडियो भी मेरे चैनल पे एक एक करके आना स्टार्ट हो गया है, तो प्लीज़ मेरा चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, वो वीडियो नहीं तो आप मिस कर जाएंगे। तो फाइनली दोस्तों ये ऑफर का बॉक्स ओपन हो चुका है। अब चलिए इस ऑफर को ओपन कर लेते हैं। और दोस्तों देखिए बिल्कुल कलरफुल है और इस पैकेट को भी हम कटिंग कर लेते हैं, फिर क्लियरली सब कुछ दिखेगा। तो चलिए इसको हम कटिंग कर लेते हैं। और दोस्तों देखिए, स्वीटन एक इंडियन कंपनी है, ये 1982 से लगातार वूफर स्पीकर मैन्युफैक्चरिंग कर रहा है और रिजल्ट काफ़ी बेहतरीन है। बजट के अंदर एक अच्छे क्वालिटी का स्पीकर वूफर प्रोवाइड कराते आ रहा है पिछले 40 सालों में और रिजल्ट काफ़ी अच्छा है। और धीरे-धीरे कंपनी आगे बढ़ रही है, फ्यूचर में ये एक बहुत अच्छे जगह पे ज़रूर जाएगा, क्योंकि इसका बिल्ड क्वालिटी देखिए इतना अच्छा है जो बड़े-बड़े ब्रांडेड वूफर को टक्कर देगा।
तो देखिए यहाँ पे इसका जो बास्केट है काफ़ी हाई क्वालिटी का लगाया गया है और मैग्नेट यहाँ पे 90 mm का एक पावरफुल मैग्नेट और उसके ऊपर स्वीटन का लोगो कोलकाता और यहाँ पे ऑफर। और दोस्तों ये 4 ohms 40 watt बिल्कुल यहाँ पे क्लियरली मेंशन किया गया है और ये माइनस और ये प्लस, जो हर स्पीकर में लेफ्ट माइनस होता है राइट प्लस होता है। और जो मैं बास्केट की बात कर रहा था दोस्तों, देखिए यहाँ पे स्वीटन का हर स्पीकर में हाई क्वालिटी का मेटल यूज किया जाता है, जिससे इस स्पीकर का बास्केट कई सालों के बाद भी कलर में कोई भी चेंजेस नहीं होता है और उस पर जंग भी नहीं आता है। तो देखिए बिल्ड क्वालिटी बहुत ही अच्छा है मेरे हिसाब से। और देखिए दोस्तों बिल्कुल न्यू मॉडल की तरह इसको पेश किया गया है। पहले से इसका जो कौन था उसको चेंज करके एकदम न्यू कलरफुल कौन यहाँ पे यूज किया गया है, जिससे इस ऊपर को देखने में और भी बेहतरीन बनाता है। और इस कौन के साथ साथ ही दोस्तों सराउंड को देखिए, यहाँ पे सराउंड को चेंज करके यहाँ पे रबर का सराउंड दिया गया है। ऑल ओवर इस ऊपर के ऊपर हाथ से टच करने से एक अलग प्रीमियम फील हो रहा है। तो देखिए बहुत ही अच्छा लग रहा है देखने में। तो दोस्तों चलिए इस ऑफर का स्पेसिफिकेशन और टीएस पैरामीटर पे थोड़ा नज़र डालते हैं। और दोस्तों इसका नॉमिनल डायमीटर है 166 mm और इसका नॉमिनल इम्पीडेंस है 4 ohms और आर ई यानी डीसी वॉइस कॉइल रेजिस्टेंस है इसका 3.8 ohms और इसका वॉइस कॉइल डायमीटर है दोस्तों 25.4 mm और इस वूफर का वेट है 1.3 केजी और सेंसिटिविटी इसका 90 डेसिबल। और दोस्तों इसका जो एफ एस यानी रेसोनेंट फ्रीक्वेंसी इसका है 75 हर्ट्ज। और इसका बी एल यानी इसको अगर फुल फॉर्म में आप जानना चाहते हैं तो product of magnetic flux by length of wire in flux field, तो ये है इसका 5.33 टी एम। और दोस्तों स्पीकर का स्पेसिफिकेशन और टी एस पैरामीटर एक थियोरिटिकली सब्जेक्ट है, इसको समझना बहुत मुश्किल है, लेकिन मैं फिर भी आप लोगों के लिए ये बताया हूँ जिससे आपको एक बेसिक आइडिया मिल जाए स्पीकर में कैसा क्वालिटी यूज किया गया है। और दोस्तों ये टी एस पैरामीटर हर कंपनी को देना चाहिए, जो इंडिया में कुछ चुने गुने कंपनी है जो स्पीकर के साथ टी एस पैरामीटर देते हैं, और स्वीटन की तरफ से हर स्पीकर में टी एस पैरामीटर दिया जाता है, जो बिल्कुल एक बहुत ही ईमानदारी का सबूत है स्पीकर कंपनी की तरफ से। और दोस्तों एक अच्छे क्वालिटी का ऑफर में जो कुछ भी इन्फॉर्मेशन जानना बहुत ही ज़रूरी है एक स्पीकर खरीदने से पहले, वही सब कुछ मैं बताने की कोशिश किया हूँ। अब दोस्तों चलिए इस ऑफर का थोड़ा हम साउंड टेस्ट करते हैं और देखते हैं इसका क्वालिटी कैसा है।
तो दोस्तों आपने देखा काफ़ी लाउड था, काफ़ी ट्रिबल था और दोस्तों ये विथआउट इंक्लोजर पे ही इतना अच्छे क्वालिटी का बेस और ट्रिबल प्रोड्यूस कर रहा है। और दोस्तों मैं इसको एक इंक्लोजर में फिट करके भी एक वीडियो में आपको दिखाऊंगा, तो तब आपको पता चलेगा इसका क्वालिटी कैसा है। तो ऑल ओवर ये स्पीकर का परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छा था, आप इसको बाय कर सकते हैं। तो आप इसको बाय करना चाहते हैं तो प्लीज़ आप W W dot Sweton speakers dot com पर जाइए, वहाँ पे ये आपको मिल जाएगा। और मैं डिस्क्रिप्शन में इसका फुल डिटेल्स दे रहा हूँ, आप जाके एक बार ज़रूर चेक कीजिएगा। तो दोस्तों उम्मीद है ये वीडियो आप सबको ज़रूर पसंद आया होगा। तो प्लीज़ मेरा इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब, इस वीडियो को शेयर, लाइक जरूर कीजिएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक आप सुरक्षित रहे, खुश रहे। जय हिंद।